बाज लोग मुझे मजदूर दोस्त कहते हैं। कुछ कहते हैं कि मैं फैज़ हूँ, यानी ऑब्सीन और वल्गर कहानियाँ लिखता हूँ। कुछ कहते हैं कि मैं तरक्की पसंद हूँ, प्रोग्रेसिव हूँ। ये क्या बेहूदगी है? Manto एक इंसान है और हर इंसान को प्रोग्रेसिव होना चाहिए। मेरे मुकदमे पर अक्सर प्रोसिक्यूटर साहब इस बात पर जोर देते हैं कि मेरी कहानियों के कुछ किरदारों के जवान गालियों से भरा पड़ा है, लेकिन मैंने उनके मुंह से वो सब कहलवाया है। उनके लफ्ज़ वो है जो आपको रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सुनने को मिल जाएगा। किसी भी सड़क के किनारे, किसी भी नॉर्मल या फिर आप जिसे समझते हो कि सम्मानदायक व्यक्ति है, वो भी इस तरह के गाली, इस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल करता है। तो ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस चीज़ को अगर हम एक कहानी में लाने की प्रयास करते हैं तो हर कोई कहता है कि ये गलत है, जबकि ये हर कोई करता है। करने में गलत नहीं है, लेकिन वो चीज़ अगर दुनिया को बताया जाए तो वो गलत कैसे बन जाता है? ये सवाल है, लेकिन इसके बारे में कोई पूछना नहीं चाहता, इसके बारे में कोई डिस्कशन करना नहीं चाहता। पता नहीं क्यों हम इससे दूर क्यों जा रहे हैं। अब देखा जाए तो ये कोई नई बात नहीं, इसलिए क्योंकि जितनी भी आप मशहूर निबंधकार को ले लो या फिर कोई राइटर को ले लो, उस पर कभी ना कभी इस तरह के इल्ज़ाम लगे हैं, तो नई बात नहीं है। पर हम स्वीकार क्यों नहीं करते? अगर ये चीज़ ऐसा है तो हम उसे स्वीकार करना, एक्सेप्टेंस करना क्यों नहीं चाहते? टाट को रेशम कहने से क्या वो टाट नहीं रहेगा? हाँ, अगर मैं टाट को रेशम कहने लगूं तो क्या वो रेशम बन जाएगा? ऐसा नहीं होगा ना। तो हकीकत से इनकार करना हमें कभी भी बेहतर इंसान नहीं बनाएगा। जो चीज़ हकीकत में है वो है, हम उसे बदल नहीं पाएंगे क्योंकि हम।